हेलो फ्रेंड्स तो आज हम पढ़ेंगे सोर मंडल पार्ट फर्स्ट तो नेक्स्ट कोशन है अपना प्रत्वी और सूरिय से सबसे दूर इस्तित ग्रह कौन सा है तो इसमें ओप्षन है ए वरून बी है सुक्र सी ब्रस्पति और डी है इनमें से कोई नहीं तो इसका राइट आंसर होगा ए वरून राइट इस आंसर ए नेक्स्ट कोशन है अपना ओजोन परत किस मंडल में पाई जाती है तो इसका राइट आंसर होगा बी समताप मंडल तो राइट इस आंसर बी नेक्स्ट कोशन है अपना प्रत्वी का एक मात्र उपग्रय कोन सा है तो इसमें ओप्शन ए है चंद्रमा बी है बुद्ध सी है ब्रस्पति और डी है मंगल तो इसका राइट आंसर होगा A, चंद्रमा तो राइट इस आंसर A नेक्स्ट कोशन है अपना सूरिय से सरवादिक दूर इस्तित ग्रह कोन सा है A है ब्रजपती, B है मंगल, C है वरून और D है सनी तो इसका राइट आंसर होगा वरून, C राइट इस आंसर, C तो नेक्स्ट कोशन अपना सोर मंडल में कोन सा अत्यदिक तीर्व चंपकिला ग्रह कोन सा है A ओप्सन सुक्र, B है सनी, C है बुद्ध, D है इसमें प्लूटो तो इसका आंसर होगा सुक्र तो राइट आंसर इस, राइट आंसर इस, A सुक्र नेक्स्ट कोशन अपना आकास में सबसे चमकदार तारा कोन सा है A ओप्सन है प्रोक्सिमा सेंचूरी, B है बर्नाड, C है नेबूल और D है साइरस तो इसका राइट आंसर होगा साइरस राइट इस आंसर डी नेक्स्ट कोशन अपना प्रत्वी के सबसे निकट का ग्रह कोन सा है तो A ओप्सन है इसमें सुक्र, B है वरुण, C है ब्रस्पति, D है बुद्ध तो इसका आंसर होगा A, सुक्र तो राइट इस आंसर, A नेक्स्ट कोशन अपना सरवादिक ठंडा ग्रह कोन सा है A ओप्सन है इसमें यूरेनस B है सुक्र, C है ब्रस्पति और D है सनी तो इसका आंसर होगा यूरेनस राइट इस आंसर, A नेक्स्ट कोशन अपना सबसे छोटा, M सूर्य से सबसे निकट इस्थित ग्रह कोन सा है A ओप्सन है सुक्र, B है वरूण, C है बुद्ध, और D है ब्रस्पति तो राइट आंसर होगा इसका बुद्ध राइट इस आंसर, C नेक्स्ट कोशन है सबसे बड़ा एवं सर्वाधिक भारी ग्रह कोन सा है A है इसमें बुद्ध, B है ब्रस्पति, C है वरूण, और D है इसमें सुक्र तो इसका राइट आंसर होगा, B ब्रस्पति, तो राइट इस आंसर, B नेक्स्ट कोशन है इसमें, चंद्रमा के प्रकास को प्रित्वी पर आने में कितना समय लगता है A उप्सन है 8 मिनट, B है 5 सेकिंड, C है 1.3 सेकिंड, और D है 8.3 सेकिंड तो इसका आंसर है C, 1.3 सेकिंड, तो राइट इस आंसर, C नेक्स्ट कोशन अपना, प्रित्वी की बहन या जुडवा ग्रह किसे कहते है A उप्सन है, सुक्र को, B है बुद्ध को, C है सनी को, D है ब्रस्पति को तो इसका आंसर होगा, सुक्र को, इसका आंसर होगा, सुक्र को तो राइट इस आंसर, A नेक्स्ट कोशन है, इसी के साथ, बिना उप्ग्रह वाला ग्रह कोंसा है तो A उप्सन है, बुद्ध, B या सुक्र, C है दोनों, और D है इन में से कोई नहीं तो इसका आंसर होगा, दोनों, बिना उप्ग्रह वाला जो ग्रह हैं, बुद्ध और सुक्र दोनों ही है तो इसका राइट इस आंसर होगा, C नेक्स्ट कोईशन अपना, लास्ट कोईशन अपना, टाइटन किस ग्रह का उप्ग्रह है तो इसमें ओप्सन A है मंगल, B है ब्रसपती, C है सनी, D है यूरेनस तो इसका आंसर होगा, सनी, तो राइट इस आंसर, सनी थैंक्यू सो मार्ट